दश्चकों पहले खेत, किसान और बैल का चोली दामन का साथ होता था पर जब से ट्रेक्टर कांती आई है खेत, किसान और बैल का रिष्टा लगबख तूट सा गया है सब जग़े खेती मेकेनेज़्ट हो गई है इससे समय भी बसता है, मेनत भी बसती और पैसा भी और शाय ठीक भी है पर दोस्तो आज के दौर में अगर कोई किसान बैल से हल जोतता हुआ मिलेगा तो या तो आप उसे पागल कहेंगे या फिर दिवाना आये दोस्तो हम आपको मिलाते हैं एक ऐसे ही दिवाने राजिंदर सिंग रावत से जो इस युग में भी बैलों से खेत चोत रहे हैं ये वीडियो है जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के एक हिसा कालागर टाइगर पार्क के बफफर एरिया में नयग्याना गाउं का बैल से खेती करना रावत जी का जिनून भी है और शायद इनकी मजबूरी भी आस पास सब जग़ छोटे छोटे ट्रेक्टर आ चुके हैं सरकार उस पर सबसीडी भी दे रही है पर रावत जी का दिल है कि मानता ही नहीं अपने खेतों को बैलों और बाजों से जोटने और पसीने से सींचने में जो मज़ा आता है वो इन लोहे की मशीनों में कहां दोस्तों हैरानी तो मुझे तब हुई जब पता चला इन्होंने अपनी जिंदिगी भर में कभी खेतों में केमिकल फर्टिलाइजर यूजी नहीं किया इनको ना जादा का लालच है और ना मेहनत से डर इनकी बस एक ही प्रात्मिक्ता है जैविक खात और जैविक भूजन पर अब ये देखना है कि आने वाली इनकी नसले कब तक इस प्रथा को चला पाएंगी हम तो यही कहेंगे लिटर तर बैटर जितनी जादा देर से शुरू करेंगे उतना जादा अच्छा है वैसे भी आजकर जैविक खात और जैविक खाना दोनों फैशन में हैं एक सेल्यूट हमारे किसान राजिंदर सिंग रावत के नाम जै हिंद